हेलो भाइयों, welcome to my channel Anuj Yadav. आज इस वीडियो में बात करेंगे Aqua Teal Colour की। इस गाड़ी के अंदर Grand i10 Nios के अंदर आता है ये Aqua Teal Colour. काफ़ी डिमांड में है, सबसे ज़्यादा पॉपुलर, सबसे ज़्यादा सेल इसी की होती है। लोग इसको सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। ये कलर सबसे यूनिक लगता है गाड़ी के अंदर, अच्छा भी यही लगता है क्योंकि ना ही ये ब्लैक है ना ही ये ब्लू है, अलग सी लुक देता है। इसके क्या पॉजिटिव और क्या नेगेटिव है। अब मैं, मेरे पास ये गाड़ी है, इसको मेरे पास रहे लगभग छः महीने हो गए हैं और ये चल चुकी है, तो आपको दिखा देता हूँ, छः हज़ार चार सौ तिरपन किलोमीटर चल चुकी है। इतने चलने के बाद इस गाड़ी के कलर में क्या दिक्कत आई, क्योंकि डार्क कलर लोग कम प्रेफर करते हैं क्योंकि इसके अंदर स्क्रैच वगैरह ज़्यादा आती है। लोग कहते हैं इसको मेंटेन करना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन मेरा ये मानना है मेंटेन करना इतना भी मुश्किल नहीं है कि ये सरदर्द बन जाए, आराम से मेंटेन हो जाता है। डार्क कलर कोई ऐसी बात नहीं है। स्क्रैच इसके अंदर लगती है लेकिन वो दिखती नहीं है, पास से दिखेगी आपको। अगर आप पास से एक एक स्क्रैच को ढूँढने लगेंगे तो आपको थोड़ी बहुत स्क्रैच वगैरह दिखेगी इसके अंदर, लेकिन दूर से गाड़ी के अंदर कोई स्क्रैच नहीं दिखेगी। मैं आपको इसे दूर से दिखाता हूँ, दूर से गाड़ी ऐसी लगेगी जैसे चमक रही है, और धोने के बाद तो ये गाड़ी और भी चमकने लग जाती है। स्क्रैच की बात करूँ तो स्क्रैच इसके अंदर काफ़ी पड़ी हुई है। यहाँ पे देखो, ये छोटी-छोटी स्क्रैच वगैरह मैं देखता हूँ तो इसके अंदर बहुत सारी है, क्योंकि रोड ऐसे हैं, इंडियन रोड्स, साइड में पेड़ वगैरह से थोड़ी बहुत पत्ते वगैरह वगैरह से भी, छड़ी वगैरह से भी इतनी टच हो जाती है, स्क्रैच पड़ती ही पड़ती है। लेकिन फिर भी गाड़ी सेटिस्फाई कर देती है आपको कलर के मामले में, ना ही इसको ज़्यादा धोना पड़ता है। वाइट कलर क्या है, थोड़ा सा भी आप गंदा अलग से दिखेगा, लेकिन इसके अंदर क्या है, ब्लैक कलर टाइप है ये। एक बार कपड़ा मारा, गाड़ी दूर से तो अच्छी लगेगी, पास से आप डस्ट वगैरह देख सकते हैं इसके अंदर, आप ऐसे उंगली फेर के देखेंगे तो डस्ट दिखेगी, लेकिन दूर से कोई दिक्कत नहीं है, दूर से आपको अच्छी दिखेगी ये, ऐसा नहीं लगेगा गाड़ी गंदी है, दूर से एक अलग ही लुक देखती है। आप देख लो, मैंने ये साफ भी नहीं कर रखी, टायर देख के आपको अंदाज़ा लग जाएगा कितने गंदे टायर हो रहे हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। दूर से आप देखेंगे तो टायर टायर ही आपको गंदे दिखेंगे, गाड़ी आपको इतनी वो नहीं लगेगी, लेकिन पास से देखेंगे तो ये देखिए पूरी पे डस्ट है, बिल्कुल साफ ऐसी नहीं है। मिरर पे भी आप देख सकते हैं, लेकिन दूर से देखने के बाद आपको गाड़ी इतनी अच्छी लगेगी जितना वाइट कलर भी आपको अच्छा नहीं लगता है, जितना इसके अंदर आपको ये कलर लगता है। बिकती भी सबसे ज़्यादा यही है। और अगर मैं कलर की बात करूँ, कलर इसके अंदर अंदर से दिखाता हूँ मैं आपको।
कैबिन कलर वगैरह कॉम्बिनेशन की बात करूँ तो इसके अंदर यहाँ पे आपको ब्लैक पियानो ब्लैक फिनिश मिलती है। यहाँ पे आपको स्टील की कुछ ऐसी सिल्वर फिनिश मिलती है। ये सारी आपको अंदर मिलती है, लेकिन ये भी ज़्यादा गंदी नहीं होती, साफ आराम से इजीली हो जाती है। और कलर भी इतना ज़्यादा वाइट नहीं है, सिल्वर सी टोन में है, ग्रे ग्रे सा है, तो इसके अंदर भी कोई ऐसी दिक्कत नहीं आती। बाहर के कलर को ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं कि बाहर का लुक आपको अच्छी दिखे, अंदर तो आपका, आपको दिखनी है ये लुक, बाहर वाला तो कोई देखेगा नहीं। तो बाहर की इस कलर के अंदर एक मिथ है लोगों के अंदर कि ये कलर ले लिया, डार्क कलर ले लिया, किसी भी गाड़ी के अंदर कि डार्क कलर लेंगे तो बहुत ज़्यादा गंदा होगा। अरे भाई गंदा होगा, लेकिन दिखेगा तो सिर्फ आपको ही, दूर से थोड़ी ना गंदा दिख रहा है। रोड पे अगर गाड़ी चलेगी तो वही बात है भाई वाली कि धूल तो उड़ेगी इसके अंदर, धूल उड़ेगी, इतना तो डस्ट आपको वाइट कलर पे भी देखने को मिल जाएगा। वाइट कलर पे क्या होता है, मक्खी इतना छोटा छोटा डॉट कर देती है उसके अंदर पूरे के ऊपर, वाइट कलर के अंदर वो अलग से दिखेगा। इसके अंदर क्या है कि वाइट कलर के इसके अंदर बैठती भी मक्खियाँ कम है, वाइट के अंदर ज़्यादा बैठती है। वो चीज़ भी वाइट कलर के साथ है, जो गाड़ी रखते हैं उनको पता है वाइट कलर के ऊपर डॉट सी हो जाती है, डॉट होने के बाद वो अलग ही दिखता है और वो फिर गीले कपड़े से ही साफ होती है, वैसे नहीं होती। इसके अंदर वो बैठती ही नहीं है, मैंने खूब देख लिया, इसके ऊपर वो डॉट वगैरह ऐसा कुछ नहीं होता, वाइट कलर पे ज़्यादा बैठती है वो। तो ये है कि कलर के अकॉर्डिंग कोई मिथ नहीं है। लोग कहते हैं डार्क कलर मत लो गाड़ियों पे, आजकल लोग बाग अपनी सोच बदल रहे हैं, सब यूनिक कलर की तरफ जा रहे हैं। पहले एक ही कलर रहता था ऑल ओवर वाइट, सबके लिए वाइट, सब पहली प्रायोरिटी वाइट गाड़ी, ऐसी गाड़ियों को कोई लेता ही नहीं था। लेकिन अब सबने सोच बदली है अपनी, सब नए नए कलर लेने लग रहे हैं। इसकी मेंटेनेंस की मैं आपको बात करूं कि मेंटेनेंस कैसा है, मेंटेनेंस अगर आप कलर की मेंटेनेंस चाहते हैं तो क्या करें, सबसे बढ़िया है आप गाड़ी को एक बार साफ करवाओ और डेली आके है ना इसके कवर से इसको ढक दो, कपड़ा भी मत मारो। मैंने एक हफ्ता चला के देखी है, उसके अंदर क्या किया मैंने, एक बार ये धुलवा ली, उसके बाद मैं डेली आता और इसके ऊपर कवर ढक देता। उसके बाद इस गाड़ी के अंदर मेरे को कपड़ा भी मारने की जरूरत नहीं रहती थी सुबह, चाहे बेशक मैं इसको कैसे भी रोड पे लेके गया हूँ, लेकिन कपड़ा भी मारने की जरूरत नहीं थी। निकल सुबह उठाओ और कपड़ा इसका हटाओ और लेके चलो। आप इसके ऊपर विंग शील्ड पे मत मारो, इतनी साफ रहती थी ये। हाँ, पास से देखने पर इसके अंदर यहाँ पे आपको स्क्रैच दिख जाती थी, मतलब ये डस्ट दिखती थी, लेकिन दूर से आपको अच्छी लगती थी, कोई दिक्कत नहीं है, इतना तो सहन कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। जब कलर इतना अच्छा है तो इतना सहन करना तो बनता है।
तो ये था Aqua टील Colour के बारे में। काफ़ी अच्छा कलर है, अच्छा भी लगता है। अब कोई मेनली कोई गाड़ी लेता है वो सात आठ साल चलाता है, इतने के अंदर क्या ही स्क्रैच पड़ जाएंगे, और पड़ भी गए तो क्या फ़र्क पड़ता है। तो अच्छा कलर है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर और आपके कोई डाउट है इससे रिलेटेड, इस गाड़ी से रिलेटेड, Sportz CNG है, Grand i10 Nios, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.